क्या Gojo Sataru सच में मर चुका है? क्योंकि लास्ट चैप्टर के एंडिंग में हमने देखा था कि गोजो को पूरा का पूरा विनर डिक्लेयर कर दिया गया था, लेकिन इस वाले चैप्टर को देख के मेरे पूरे होश ही उठ गए। यहाँ पर SUKUNA ने पूरे बैटल के पास से पलट के रख दी है। चैप्टर के शुरुआत में ही हमको गोजो और गेटो का फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जहाँ पर गोजो गेटो को बोल रहा होता है कि जब भी तुम मरते हो तुम अकेले होते हो, मुझे तो लगता है कि ये बस मेरी एक सोच है। वहाँ पर गेटो उसको बोलता है कि किसको फर्क पड़ता है कि तुम जिंदा हो या मर चुके हो, तो वहाँ पर गोजो उसको बोलता है कि फर्क पड़ता है यार। उसके बाद में गोजो उसके फादर के बारे में कुछ बता रहा होता है, लेकिन वो बीच में अपनी बात को काट देता है। आगे इन लोग की बात कंटिन्यू होती है और वहाँ पर गेटो गोजो को बोलता है कि किंग ऑफ द कर्सेस कैसा था। वहाँ पर गोजो आंसर देते हुए बोलता है कि SUKUNA तो कुछ ज्यादा ही पावरफुल था, उस बंदे ने अपनी पूरी पावर्स बैटल के अंदर दिखाई भी नहीं थी। गोजो आगे बोलता है कि अगर SUKUNA के पास में मेगुमी की बॉडी भी ना होती फिर भी उसके सामने मेरा जितना काफी ज्यादा मुश्किल होता। गेटो वहाँ पर शॉक हो जाता है, वो सोचता है कि ये सब चीजें गोजो बता रहा है जो कि बोलता है कि मैं हॉनर्ड वन हूँ। गोजो वहाँ पर बोलता है कि मैंने SUKUNA के खिलाफ मेरी ट्रेन बॉडी, मेरी सारी की सारी टेक्निक, जितने सारी चीजें मुझे आती थी सबके सब मैंने SUKUNA के ऊपर दे मारी। मैं चाहता था कि मेरी सारी के सारे स्किल्स, मेरी सारी के सारे टेक्निक SUKUNA के पास में पहुंचे। आगे चल के गोजो बोलता है कि यार SUKUNA के साथ में फाइट करना काफी ज्यादा फन था, मेरी जिंदगी में मैंने इसे कभी फाइट नहीं करी थी, मुझे कभी पूरा ऑल आउट जाने का मौका ही नहीं मिला था जो कि मुझे SUKUNA ने दिया। गोजो अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए बोलता है कि उसको SUKUNA के लिए बुरा लग रहा है क्योंकि वो अपनी पूरी स्किल्स गोजो के सामने दिखा नहीं पाया, क्योंकि गोजो थोड़ा सा कमजोर पड़ गया था। वहाँ पर गेटो गोजो को बोलता है कि तुम SUKUNA की बात छोड़ो, तुम तो सेटिस्फाइड हो ना इस वाली फाइट से। तो वहाँ पर गोजो बोलता है कि फाइट के अंदर इससे ज्यादा सेटिस्फाइड मैं कभी हुआ नहीं था। गोजो अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए बोलता है कि मैं ग्लैड हूँ कि यहाँ पर मैं किसी डिसीज या बुढ़ा होने से नहीं मरा हूँ, बल्कि जो बंदा मेरे से स्ट्रॉन्ग था उससे हाथ से मैं यहाँ पर मरा हूँ। वहाँ पर नानामी गोजो को बोलता है कि तुम ना थोड़ा सा समुराई जनरल जैसा साउंड कर रहे हो। वो बोलता है कि उसको नहीं पता कि गोजो के लास्ट मोमेंट कैसे थे, लेकिन वो उसके लिए सिंपैथी दिखा रहा था। उसके बाद में गोजो नानामी को अपने लास्ट मोमेंट के बारे में पूछता है कि वो बोलता है कि नानामी तुम्हारे लास्ट मोमेंट कैसे थे। वहाँ पर नानामी गोजो को बोलता है कि मेरे जो लास्ट मोमेंट थे वो इतने भी ज्यादा बुरे नहीं थे। उसके बाद में गोजो सबको फेयरवेल देकर हमको वहाँ पर एक पैनल दिखाया जाता है जहाँ पर गोजो की आधी बॉडी कट चुकी है। वहाँ पर गोजो का धड़ कट के जमीन पे पड़ा रहता है। R I P Gojo Satoru. Last chapter के अंदर ऐसा लग रहा था कि गोजो यहाँ पर खड़ा हो चुका है, वो जीत चुका है, लेकिन उसकी आधी बॉडी यहाँ पर कट चुकी थी। उसके बाद में हम रियलिटी में वापस आते हैं। वहाँ पर SUKUNA माहोरागा के अडेप्टेशन को एक्सप्लेन कर रहा होता है। वो बोल रहा होता है कि जैसे जैसे माहोरागा के ऊपर कोई भी अटैक होता है वैसे वो उस वाले अटैक को अडाप्ट कर लेता है। जितने ज्यादा अटैक माहोरागा के ऊपर होंगे वो उतना ही जल्दी उन सारे अटैक को अडाप्ट कर लेगा। SUKUNA बोलता है कि उसको लगा ही था कि जो माहोरागा है वो कभी ना कभी गोजो की इन्फिनिटी को सरपास कर देगा। वो आगे बोलता है कि सबसे पहले माहोरागा ने गोजो को इन्फिनिटी को अडेप्ट कर लिया और उसके बाद माहोरागा ने इन्फिनिटी की कर्स एनर्जी को चेंज करके उसको न्यूट्रलाइज कर दिया। कर्स एनर्जी को पूरा का पूरा न्यूट्रलाइज करने के बाद में जब माहोरागा ने अपना स्लैश अटैक यूज करा था वो SUKUNA के कर्स टेक्निक से काफी ज्यादा पावरफुल था, क्योंकि जब माहोरागा की कर्स टेक्निक थी उसका जो टारगेट का रेडियस था वो पूरा का पूरा एक्सपांड हो गया था और इसी रेडियस की वजह से अभी जो माहोरागा था वो अपनी स्लैश टेक्निक का यूज करके पूरा का पूरा गोजो नहीं पूरे के पूरे वर्ल्ड और स्पेस को चीर सकता था।
यहाँ पर माहोरागा की जो कर्स टेक्निक थी वो कुछ ज़्यादा पावरफुल हो चुकी थी, वो एक जगह पर रह के पूरे के पूरे अर्थ के दो टुकड़े कर सकता था। उसके बाद में हमको गोजो को दिखाया जाता है जहाँ पर गोजो की आधी बॉडी कट चुकी थी। यहाँ पर माहोरागा ने उसको दो टुकड़ों के अंदर डिवाइड कर दिया था। वहाँ पर सुकुना गोजो के सामने खड़े होके उसको बोल रहा होता है कि गुड जॉब Gojo Sataru, मैं तुम्हें कभी भी नहीं भूलूंगा। उसके बाद में हमको सीधा लास्ट पैनल दिखाया जाता है जहाँ पर गोजो की डेथ का बिल्कुल भी बुरा नहीं मानते हुए वहाँ पर एक बंदा सीधा बैटल के अंदर उतर जाता है और वो बंदा कोई और नहीं बल्कि थंडर गॉड हाजिमे काशिमो है। तो ये वाला चैप्टर थोड़ा सा सैड था क्योंकि इसके अंदर अपना Gojo Sataru मर चुका है और अभी फिलहाल यहाँ पर सुकुना का पगड़ा थोड़ा सा भारी होते हुए दिख रहा है।